हलो दोस्तों मैं विभास आपका स्वागत करता हूँ हर्टेश्ट पे आज हम लोग जी स्मार्टफोन के बारे में बात करेंगे वो लॉंच वाहे आर्कोस कंपनी के तरफ से इस्पोन का नाम रखा गया है आर्कोस 50 ग्राफाइट आर्कोस 50 ग्राफाइट में जो डिस्प्ले दिया गया है वो एक 5 इंच का HD IPS डिस्प्ले है प्रोसेसर जो इस फोन में दिया गया है वो है मिडियाटेक MT6737 का एक वाटकोर प्रोसेसर जिसका क्लॉक स्पीड है 1.5 GHz का ग्राफिक परफोमेंस के लिए जो GPU इस फोन में दिया अगर मेमोरी को देख लिया जा तो इस फोन में दिया गया है 1 GB का RAM और internal storage इस फोन में दिया गया है 16 GB का और आप इस capacity को expand कर सकते है 128 GB तक external memory card के साथ फोन में जो rare camera दिया गया है वो एक dual lens camera है जिसमें से 1 lens 13 MP का और 1 lens 2 MP का है और front में इसमें 5 MP का camera दिया गया है rare camera के साथ आप full HD video recording कर सकते हैं दोनों camera के साथ ही एक LED flash दिया गया है इस फोन में अगर बैटरी को देख लिया जो तो इस फोन में जब बैटरी दिया गया है वह है 2400 mAh का एक lithium man बैटरी sensors जो इस फोन में दिया गया है वह है light sensor, proximity sensor, g sensor, compass और gyroscope इसके अलाबाए इस फोन में एक fingerprint scanner भी दिया गया है अगर sim slot को देख लिया जातो ये phone एक dual sim phone है connectivity में इस फोन में दिया गया है 4G LTE का connectivity इसके अलाबाए इस फोन में Bluetooth और Wi-Fi का connectivity भी दिया गया है OS जो इस फोन में दिया गया है वह है Android का latest version Android 7 Nogat का अगर color को देख लिया जातो ये phone launch वा है एक color variant में जिसका color है graphite black अगर price को देख लिया जातो इस फोन के price details अभी तक available नहीं है बहुत ही जल्द कुछी दिनों में Arcos इस फोन के price details भी available कर देगा तो दोस्तो ये था specifications of Arcos 50 graphite का अगर ये वीडियो अपका अच्छा लगे तो please like this video comment on this video और please अपने दोस्तों के साथ इस video को share करे और future में अगर आप ऐसी वीडियो के और updates पाना चाते है तो please subscribe करे what next को मैं आपका updates देता रहूंगा thank you for watching this video bye bye